हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं पेपर फर्स्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन के बारे में। और आज का जो टॉपिक है दोस्तों हमारा कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन है। इसमें किस तरह से हमारे क्वेश्चन रिपीट हुए ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये क्वेश्चन देख के दोस्तों आप हैरान रह जाएंगे और आपको पता चलेगा कि किस तरह से हमारे क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो सबसे पहले हम, मैं आपको डायरेक्ट क्वेश्चन दिखाता हूँ जो हमारे रिपीट हुए हैं। ये देखिए, ये हमने यहाँ पे नोट्स बना रखे 2012 से लेके 2020 तक टॉपिक वाइज। ये देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा सितंबर 2013 में आया था। इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ कि कौन सा राष्ट्र कार्बन डाइऑक्साइड का सबसे ज़्यादा प्रति व्यक्ति उत्सर्जन करता है। यहाँ पे इन्होंने पर कैपिटा पूछा हुआ है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी है, यूएसए है। यहाँ पे दोस्तों आपको ध्यान देने वाली जो बात है वो क्या है, यहाँ पे दो चीजें पूछी जाएगी। एक तो आपको प्रति व्यक्ति उत्सर्जन पूछा जाएगा और एक टोटल, एक टोटल उत्सर्जन पूछा जाएगा ग्लोबल, ठीक है। अगर प्रति व्यक्ति पूछा जाए तो इसका राइट आंसर जो सबसे पहले आएगा वो क्या आएगा, यूएसए आएगा। और अगर वो टोटल एमिशन पूछ ले तो नंबर एक पे क्या आएगा हमारा, चाइना आएगा। तो चलिए इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए ये क्वेश्चन। ये देखिए, ये अगला क्वेश्चन है दिसंबर 2014 में आया था और इसमें इन्होंने क्या पूछा है, in the in term of total CO two emission. यहाँ पे क्या पूछ लिया दोस्तों, टोटल यहाँ पे इन्होंने पूछ लिया। टोटल के अंदर क्या होगा, ये देखिए टोटल के अंदर जो सीक्वेंस होगी हमारी, आंसर बी है इसका। बी के अंदर क्या है, चाइना, यूएसए, इंडिया और रशिया, ये इसका राइट आंसर आएगा। और अगर वो प्रति व्यक्ति पूछ लिया जाए, प्रति व्यक्ति पूछे तो क्या आएगा दोस्तों, हमारा नंबर एक पे यूएसए आएगा। और अब देखिए यही क्वेश्चन हमारा डिट्टो कॉपी किस तरह से रिपीट हुआ है आपको दिखाता हूँ ताकि आपको अच्छे से पता चल जाए कि किस तरह से हमारे क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट होते हैं। यही क्वेश्चन हमारा, ये देखिए, ये 24 सितंबर 2020 का क्वेश्चन पेपर है और इसमें ये देखिए यहाँ पे इन्होंने क्या पूछा हुआ है, identify the correct sequences of country in the decreasing order of their contribution to the global carbon dioxide emission. Globally पूछला, पूछा हुआ है इन्होंने, यानी कि ओवरऑल पूछा हुआ है टोटल एमिशन। तो अभी हम क्या करके आए थे, टोटल का करके आए थे, ओवरऑल का करके आए था, करके आए थे। ओवरऑल में हमारा क्या आएगा दोस्तों, ये देखिए इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर 2 है, बी ए डी। बी क्या है हमारा, चाइना, यूएसए और फिर क्या है हमारा डी क्या है, इंडिया। देखो ये मैं आपको थोड़ा मार्क करके दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से चीज़ें समझ में आ जाए। ये देखिए ये चीज़ें अभी हम करके आए हैं। ये देखिए ये यूएसए आएगा सबसे पह, सबसे पहले हमारा क्या आएगा, सॉरी सबसे पहले आएगा हमारा चाइना आएगा, ठीक है, उसके बाद हमारा यूएसए आएगा, फिर हमारा इंडिया आएगा। इस तरह से क्वेश्चन आएगा दोस्तों। और सेम टू सेम यही चीज़ें हमने पीछे के क्वेश्चन पेपर में की है। ये देखिए यहाँ पे एक बार फिर से मार्किंग करते हैं। यहाँ पे ये देखिए ऑप्शन नंबर 2 है, 2 के अंदर क्या है हमारा बी है, नंबर 1 पे चाइना है, ठीक है, नंबर 2 पे हमारा क्या है यूएसए है और नंबर 3 पे हमारा क्या है इंडिया है, ठीक है। और सेम टू सेम यही चीज़ हमारी यहाँ पे थी, यहाँ पे हमने की है।
यहाँ पे दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखिए ये रहा। नंबर एक पे क्या है दोस्तों, चाइना हो गया, ठीक है। नंबर दो पे क्या हो गया हमारा, यूएसए हो गया, और नंबर तीन पे हमारा क्या, क्या हो गया, इंडिया हो गया, ठीक है। तो और ये देखिए ये हमारा दिसंबर 2014 का क्वेश्चन पेपर है, और वो कौन सा पेपर था हमारा, सितंबर 2020 का क्वेश्चन था, 24 सितंबर 2020 का क्वेश्चन था। आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से हमारे क्वेश्चन डिट्टो कॉपी रिपीट हो रहे हैं एग्जाम के अंदर। और इसके साथ साथ दोस्तों एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देता हूँ। अगर आपको ये सारे के सारे क्वेश्चन चाहिए, अभी जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं, तो आप हमारी website N T A U G C net dot co dot in, हाँ दोस्तों ध्यान से देख लीजिए, N T A, N T A U G C net dot co dot in आपको लगाना है, और यहाँ पे आपको ये नोट्स मिल जाएंगे। देखिए N T A U G C net paper first carbon dioxide emission M C Q live mock test, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये जो क्वेश्चन है ये सारे के सारे most repeated ditto copy question आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये आंसर दिखाई दे जाएगा। यहाँ पे ये देखिए टोटल सी ओ टू एमिशन आ गया यहाँ पे, ठीक है। How much carbon dioxide is being added to the atmosphere, ये सारे के सारे जो most important ditto copy repeated question है वो सारे के सारे हमने यहाँ पे डाले हुए हैं, तो आप इजीली इनको देख सकते हैं। और इसके अलावा भी दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों all about paper first, books, videos, course, study material, previous year question paper और 2020 पेपर, बहुत कुछ यहाँ पे आपको बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है। यहाँ पे आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे ugc net current affair 2021 PDF download कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद में न्यू एजुकेशन पॉलिसी हो गया, करंट अफेयर ये People And Environment का हो गया, टीचिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है उनके एमसीक्यू यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। Sustain development goal, millennium development goal से रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन यहाँ पे मिल जाएंगे। बहुत कुछ आपको बिल्कुल फ्री में यहाँ पे मिलने वाला है। और शर्त बस यही है कि आपको N T A U G C net dot co dot in website open करनी है, और इसका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, या फिर आप डायरेक्ट गूगल में जाके भी इसको सर्च कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे और भी मैं क्वेश्चन आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, जैसे जो हमारे रिपीट हुए हैं। हाँ ये देखिए ये क्वेश्चन है हमारा 25 सितंबर 2020 को रिपीट हुआ है। ये देखिए इसमें इन्होंने यहाँ पे क्या पूछा हुआ है, करेक्ट सीक्वेंस इन्होंने पूछी हुई है। और ये देखिए यहाँ पे क्या पूछ लिया दोस्तों, पर कैपिटा पूछा हुआ। ये देखिए, ये देखिए ये क्या पूछ लिया इन्होंने, पर कैपिटा पूछ लिया। पर कैपिटा में अभी हम बात करके आए थे ना, तो सबसे पहले हमारा क्या होगा, यूएसए होगा। सबसे पहले हमारा क्या होगा, यूएसए होगा, ठीक है। और फिर क्या होगा हमारा, डी जापान होगा। फिर क्या होगा हमारा, बी चाइना होगा। और फिर, फिर क्या होगा हमारा, ए क्या होगा हमारा, इंडिया होगा, ठीक है। तो दो कॉन्सेप्ट आपको पता चल गया ना किस तरह से हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चन। एक तो पर कैपिटा पूछा जाएगा और एक टोटल एमिशन पूछा जाएगा, और ये दोनों ही क्वेश्चन हमारे रिपीट हुए। ये देखिए 24 सितंबर को तो इन्होंने पूछ लिया, यहाँ पे टोटल एमिशन पूछ लिया इन्होंने, ठीक है।
ग्लोबल एमिशन पूछ लिया, और यहाँ पे 25 सितंबर अगली शिफ्ट में इन्होंने क्या पूछ लिया, पर कैपिटा पूछ लिया। तो ये दोनों के दोनों चीज़ें भैया रट लेना, चाहे कुछ भी करना, ठीक है, बट याद होनी चाहिए आपको। मैं सच्ची बता रहा हूँ, मैं ना तुम्हें तुम्हें तोड़ दूंगा भाई, मेरे को गुस्सा आ रहा है, ठीक है। अगर आपने ये गलत कर दिया ना, मैं देख लो कितना अच्छे तरीके से आपको बता रहा हूँ, अगर आपने गलत कर दिया एग्जाम के अंदर तो तुम्हारी हड्डियों को मैं तोड़ूंगा, तुम्हें मैं तोड़ूंगा, बहुत तोड़ूंगा मैं तुम्हें, ठीक है। तो ये अच्छे से करना भाई, ठीक है। और आगे देखिए, आगे फिर से एक क्वेश्चन रिपीट हो गया भाई, उनतीस सितंबर 2020 को फिर से क्वेश्चन रिपीट हुआ है। उन्होंने फिर क्या पूछ लिया, country contributing to the global CO2 emission in decreasing order from fossil fuel burning, ठीक है, यहाँ पे इन्होंने पूछ लिया है। तो यहाँ पे इन्होंने जो कंट्री है वो अलग दे दी है। यहाँ पे जैसे टॉप टेन होती है ना, तो टॉप टेन में इन्होंने जो नेक्स्ट चार पांच कंट्री है वो यहाँ पे दे दी। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए है। ए के अंदर सी ए बी, सी हमारा क्या है, चाइना है, ठीक है, चाइना हम बार बार करते हुए आ रहे हैं, ठीक है, चाइना है। उसके बाद में हमारा यूएसए है, और फिर हमें हमारा ई ई यू है, और उसके बाद में हमारा रसिया है, ठीक है। तो ये सारे के सारे आप बहुत अच्छे से कर लेना। और इसके बाद में दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, अभी हम इससे रिलेटेड जो भी हमारी थ्योरी है वो थ्योरी करने वाले हैं, तो थ्योरी भी आप बहुत अच्छे से देखना, आपको ये पूरा का पूरा जो कॉन्सेप्ट है क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और ये देखिए, ये फिर से आ गया ना हमारा क्वेश्चन, ये देखिए एक अक्टूबर 2020 को फिर से एक क्वेश्चन हमारा रिपीट हो गया, CO2 emission in increasing order as per IPCC 2014 report के अनुसार, ठीक है। CO2 emission यहाँ पे इन्होंने ये पूछ लिया, तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए है, बी सी डी। बी क्या है बिल्डिंग, सी क्या है ट्रांसपोर्ट, फिर डी क्या है हमारा इंडस्ट्री, और फिर क्या है इलेक्ट्रिसिटी है। तो इस तरह से दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे जो क्वेश्चन है किस तरह से क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। और ये भी देखिए, अच्छा ये है ग्रीन हाउस गैसेज का है, ग्रीन हाउस गैसेज पे भी हमने Videos बना रखे हैं, वो आप देख लेना। और मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए एक और चीज़ मैं यहाँ पे बता देता हूँ अपनी वेबसाइट पे, यहाँ पे देखिए जो N T U G C net की जो वेबसाइट है, यहाँ पे 45 days U G C NET marathon class 2021 complete syllabus यहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। आपको सारी की सारी वीडियो मिल जाएगी, टीचिंग एप्टीट्यूड, रिसर्च की, आईसीटी की, सारी की सारी यहाँ पे आपको मिल जाएगी, तो आप यहाँ से ले लेना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं हमारी इससे रिलेटेड जो थ्योरी है, तो वो आप थ्योरी देखिए और अच्छे से इस टॉपिक को कीजिए।
सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों Carbon Dioxide। देखिए Carbon Dioxide जिसे इंग्लिश में भी ऐसे कहते हैं Carbon Dioxide, जिसका रासायनिक सूत्र है दोस्तों सी ओ टू।
जैसे ऊपर देख सकते हैं ये यहाँ पे, ये एक रंगहीन और गंधहीन गैस है जो जिसे हम ना ही तो हम देख सकते हैं और ना ही हम उसे सूंघ सकते हैं, जो पृथ्वी के जीवन के लिए अत्यंत आवश्यक है। और ये और ये दोस्तों 0.03% से 0.04% तक पाई जाती है। और इसमें आप देख सकते हैं कि जैसे ऑक्सीजन के दो परमाणु होते हैं, ये सारी ये रासायनिक सूत्र की बात दी हुई है दोस्तों, तो आप यहाँ से पढ़ लेना, बिल्कुल आसान है दोस्तों। और एक और चीज़ दोस्तों, ये जो CO2 है ये एक ग्रीन हाउस गैस है। अब ग्रीन हाउस गैसेज क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, उसके बारे में हम आगे की जो वीडियो होगी उसके अंदर हम बताएंगे, लेकिन यहाँ पे हम केवल और केवल CO2 के बारे में बात कर रहे हैं। अब बात आती है दोस्तों जो CO2 है वो कहाँ कहाँ से प्रोड्यूस होती है, तो उसके लिए आप यहाँ पे इंग्लिश में पढ़ सकते हैं दोस्तों, इंग्लिश में भी हमने दिया हुआ है। जैसे हम कुछ चीज़ें देख लेते हैं, जैसे वनों की कटाई, कृषि के लिए भूमि की जो सफाई करते हैं वहाँ से भी CO2 का उत्सर्जन होता है। मिट्टी के मिट्टी का सड़न यानी कि मिट्टी का जो कटाव किया जाता है उससे भी CO2 का उत्सर्जन होता है। और अब हम बात करते हैं दोस्तों जो CO2 उत्सर्जन है, अमीशन है, वो भारत के अंदर उसकी ग्रोथ क्या है। देखिए अध्ययन के मुताबिक 2018 में भारत की 6.3 ग्रोथ रही। अब देखिए पीछे हमने पढ़ा ना कि भारत के अंदर CO2 उत्सर्जन कितने प्रतिशत है, तो वहाँ पे कितना था, 6% दिया हुआ था और इतना ही यहाँ पे आ रहा है। अब देखिए जो CO2 उत्सर्जन है वो 6% जो आ रहा है वो उस वो कितने हिस्सों से आ रहा है वो हम देखते हैं। कोयले से इसका कितना है दोस्तों, 7.1% है, तेल से 2.9 है और गैस से 6.0% इसका हिस्सा है। 2017 में भारत में उत्सर्जन में 2% की वृद्धि दिखी थी, यानी कि पहले से कितना हुआ था दोस्तों, 2% इसमें वृद्धि दिखी थी। और अब क्या है दोस्तों, भारत सरकार ने इससे इसमें सुधार करने के लिए कुछ कदम उठाए हैं। और अब हम इसमें देखते हैं दोस्तों, भारत में पिछले दशक में उत्सर्जन की औसत दर 6% रही थी। आर्थिक सुधारों को देखते हुए माना जा रहा है कि अगले साल भारत की विकास दर 8% तक का आंकड़ा छू सकती है। तो दोस्तों ये चीज़ भी हमें ध्यान रखना काफ़ी ज़रूरी है यहाँ पे ये पॉइंट। और आगे देखते हैं दोस्तों कि रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत और चीन में अभी भी कोयला ऊर्जा और अर्थव्यवस्था का मुख्य हिस्सा बना हुआ है, यानी कि जो सबसे ज़्यादा एनर्जी हम प्राप्त करते हैं तो वो कहाँ से करते हैं दोस्तों, कोयला से हम प्राप्त कर रहे हैं। कोयले की जगह सोलर विंड एनर्जी पर निर्भरता लाना यह चुनौतीपूर्ण होगा। अब देखिए कोयला जो हम जलाते हैं उससे बहुत ज़्यादा हमारा नुकसान होता है। अब कोयले को रिप्लेस किससे करने की योजना बनाई जा रही है, सोलर और विंड एनर्जी से रिप्लेस करने की योजना बनाई जा रही है। और अब जो आगे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है वो देखते हैं दोस्तों, तीन देश कर रहे हैं चालीस प्रतिशत उत्सर्जन, यानी कि पूरी दुनिया में तीन ऐसे देश हैं जो कुल मिला के पूरी दुनिया का चालीस प्रति चालीस प्रतिशत सी ओ टू उत्सर्जन करते हैं। देखिए इसके अंदर चीन, भारत, यूरोपियन यूनियन मिलकर दुनिया का चालीस प्रतिशत से अधिक ज़्यादा कार्बन उत्सर्जन कर रहे हैं। भारत, चीन जहां कोयले का काफ़ी इस्तेमाल कर रहे हैं, वहीं अमेरिका और यूरोपियन यूनियन ने कोयले की खपत में कमी की है। अब देखिए ये चीज़ आ सकती है दोस्तों, कोयले का सबसे ज़्यादा उपयोग किन किन देशों में किया जाता है, तो वो यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। और अभी जैसे हमने बात की थी कि कोयले को रिप्लेस किससे किया जा रहा है, सोलर और विंड एनर्जी से किया जा रहा है। अध्ययन में कहा गया कि कोयले पर निर्भरता कम करने के लिए इंटरनेशनल सोलर अलायंस का गठन किया गया है। ये क्वेश्चन भी आ सकता है दोस्तों कि कोयले की निर्भरता कम करने के लिए किस अलायंस का गठन किया गया है, तो इंटरने-, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का गठन किया गया है। भारत भी सोलर फार्मों की तरफ बढ़ रहा है। कार्बन उत्सर्जन कम करने के लिए भारत दो हज़ार बीस तक कोय-, कोयला मुक्त ऊर्जा की रणनीति का ऐलान कर सकता है। और उसके बाद में दोस्तों जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है हमारे सामने वो भी हम देखते हैं। दोस्तों मैं आपको बार-बार कह रहा हूँ कि ये वीडियो आप पूरा देखना क्योंकि बहुत सी चीज़ें इसके अंदर आने वाली है। अब वही बात आती है दोस्तों जो सबसे पहले हमने क्वेश्चन में देखी थी, दो क्वेश्चन के अंदर। ये देखिए दोस्तों, यूरोपीय आयोग और नीदरलैंड पर्यावरण आंकलन एजेंसी द्वारा जारी किए गए एडगर डेटाबेस के अनुसार, अब कौन सा डेटाबेस था दोस्तों, एडगर डेटाबेस। और किसके द्वारा ये जारी किया गया था, यूरोपियन आयोग और नीदरलैंड पर्यावरण आयोग के द्वारा ये जारी किया गया था। इसके अनुसार क्या है दोस्तों, विश्व में सबसे अधिक कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उत्सर्जन करने वाला देश चीन है। ये देखिए दोस्तों, सबसे ज़्यादा उत्सर्जन कौन करता है, चीन देश करता है। जबकि सर्वाधिक प्रति व्यक्ति कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उत्सर्जन करने वाला देश कौन है, अमेरिका है। ठीक है, ये चीज़ हमें ध्यान में रखना है, रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर वहाँ पे टोटल में पूछा जाए तो वो चीन उत्सर्जन करता है सबसे ज़्यादा, और प्रति व्यक्ति के बारे में पूछा जाए तो अमेरिका सबसे ज़्यादा उत्सर्जन करता है। यहाँ एक चौंकाने वाला तथ्य यह है कि दुनिया के दस सबसे बड़े कार्बन डाइऑक्साइड उत्पादक देश उत्पादक देशों का कुल कार्बन डाइऑक्साइड गैस के उत्पादन में सतासठ प्रतिशत का योगदान है। अब देखिए, जो पूरी दुनिया के अंदर बहुत से देश हैं हमारे, उनमें से दस देश ऐसे हैं जो पूरी दुनिया का सड़सठ प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन करते हैं, और इसमें से लगभग तीस प्रतिशत योगदान अकेले चीन का है। अब ये देखिए दोस्तों, कितनी हैरानी वाली बात है यहाँ पे कि दस देश मिलके सड़सठ प्रतिशत करते हैं, और उस सड़सठ में से तीस प्रतिशत जो है दोस्तों वो केवल और केवल चीन का उत्सर्जन है। तो कितनी हैरानी वाली बात है, और यहाँ से हमारा एक क्वेश्चन आने की काफ़ी संभावना बन रही है। अब देखिए अब देखिए यहाँ पे इन्होंने अलग-अलग दिया हुआ वो हम देख लेते हैं। चीन प्रति व्यक्ति लगभग दस हज़ार छः सौ इकतालीस मिलियन मीट्रिक टन का उत्सर्जन करता है, जो कि दुनिया के कुल प्रदूषण का तीस प्रतिशत है।
उसके बाद में संयुक्त राज्य अमेरिका प्रतिवर्ष 5414 million metric ton carbon dioxide उत्सर्जन करता है, जो कि दूसरे स्थान पर आता है। यहाँ पे आप अच्छे से पढ़ लेना दोस्तों। हाँ, एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान देने वाली है दोस्तों, यह और यह दुनिया के कुल कार्बन उत्पादन का 15% उत्सर्जन करता है। और उसके बावजूद दोस्तों इस देश ने, संयुक्त राज्य अमेरिका ने पेरिस समझौते पे हस्ताक्षर नहीं किए थे। अब भारत की बात करें तो दोस्तों भारत प्रति वर्ष दो हज़ार दो सौ चौहत्तर million metric ton carbon dioxide उत्सर्जन करता है। भारत दुनिया के कुल कार्बन उत्सर्जन का केवल सात प्रतिशत कार्बन उत्सर्जित करता है। ये करंट की बात चल रही है दोस्तों। और जो भारत है वो कितने नंबर पे आता है हमारा, चौथे नंबर पर आता है। ये देखिए दोस्तों, फोर्थ नंबर पे आता है। अब दोस्तों दुनिया के टॉप टेन देशों की बात करते तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले चीन है, फिर अमेरिका है, फिर यूरोपियन यूनियन है, फिर है भारत, फिर रूस, जापान, जर्मनी, ईरान, सऊदी अरब। यहाँ पे आपको दोस्तों टॉप फाइव है वो ही याद करने की ज़रूरत है। और उसके बाद में जैसे एक चीज़ हो रहा है दोस्तों, अब बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड प्रति व्यक्ति उत्सर्जन के हिसाब से हम देखें तो इसके अंदर दोस्तों सबसे पहले आता है अमेरिका, फिर आता है कनाडा, फिर आता है रूस, फिर आता है जापान, फिर आता है जर्मनी, फिर आता है चीन। अब देखिए चीन कितने नंबर पे है यहाँ पे प्रति व्यक्ति उत्सर्जन के मामले में। चीन है एक दो तीन चार पाँच छः, छठे नंबर पे चीन आता है। और अगर भारत की बात करें तो दोस्तों भारत सबसे लास्ट में आता है, ये हम देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह नंबर पे भारत का स्थान आता है प्रति व्यक्ति उत्सर्जन के मामले में। आपको ये चीज़ ध्यान रखना ज़रूरी है कि अगर प्रति व्यक्ति उत्सर्जन पूछा जाए तो अलग होगा और कम्बिनेशन से पूछा जाए तो वो अलग होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।